हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की मैथ की क्लास। और दोस्तों जिन लोगों ने ईवीएस, सीडीपी, हिंदी ये सारी क्लासेस जो लोग देख चुके हैं अच्छी बात है, जो लोग नहीं देखे हैं वो लोग जरूर जाके देखेंगे, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे अभ्यर्थियों का कमेंट आ रहा था कि मैम दिसंबर 2022 के क्वेश्चन को सॉल्व करवाइए। तो दिसंबर 2022 के जो क्वेश्चन पेपर है उनको सॉल्व करवाया जा रहा है, आप लोग जो है इसको ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों 2021 में जो 23 शिफ्टों में आपका एग्ज़ाम हुआ था उसको मैंने सारे क्वेश्चन को, सारे पेपर के क्वेश्चन को बहुत अच्छे से सॉल्व करवाया है, वो जो है आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी और उसकी लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर किया, आप चाहे तो यहाँ से डायरेक्ट जा कर के देख सकते हैं। और दिसंबर 2022 का क्वेश्चन मैं सॉल्व करवा रही हूँ। और दोस्तों यहाँ पर एक न्यूज़ ये है कि मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहती हूँ, आप लोग भी इस इसको जान लीजिए। दोस्तों देखिए, जैसा कि आपने अभी देखा है कि आपका जो एग्ज़ाम हुआ था दिसंबर 2022 वाला, उसका जो रिज़ल्ट था वो मार्च में आया है और अप्रैल के लास्ट में ही इसका जो नोटिफिकेशन आ चुका है। तो दोस्तों जो है कि सीबीएसई बोर्ड जो है, ctet जो है, इसके लिए अभी पूरी तरह से प्रिपेयर नहीं था, लेकिन इतने कम टाइम में जो है अब इनको जो है सारी चीज़ें मैनेज कर आ, करना ही करना है। जैसे कि 23 शिफ्टों में, 24 शिफ्टों में एग्ज़ाम करा पाना इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं होता है। बट इस बार आ, कराने का जो है पूरा 2 महीने हैं इनके पास। अब इन 2 महीने में ये लोग जो है कैसे मैनेज करेंगे। जैसा कि अगर आप देखें दोस्तों तो 2021 का जो आपका लाइन एग्ज़ाम हुआ था ctet का, उसमें क्या हुआ था कि जो उसका क्वेश्चन पेपर था 23 शिफ्टों का, उसको जो है ctet की ऑफिशियल वेबसाइट यानी C TET dot N I C dot in पर जो है अपलोड कर दिया गया था। मगर दिसंबर 2022 के जो सारे क्वेश्चन हैं इनको जो है अभी तक अपलोड नहीं किया गया है। और अपलोड तो नहीं किया गया, ठीक है, अब तो ये होगा भी नहीं, बट जो 2021 वाला पेपर था उसको भी ctet की ऑफिशियल वेबसाइट से रिमूव कर दिया गया है। तो आप सोच सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है। तो दोस्तों ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि टाइम इनके पास कम है और जो है लैंग्वेज सारे जो 22 लैंग्वेज जो है उनका जो है क्वेश्चन करा पाना, उनका जो है अलग से क्वेश्चन बनाना, अलग से पेपर बनाना, तो इतना जल्दी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो यही है कुल मिलाकर के जो 2021 में जो ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ है और जो दिसंबर 2022 वाला हुआ है, तो दोनों मिला करके दोस्तों आपके एग्ज़ाम में जुलाई 2023 में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है आपसे, आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा 2021 का जितना भी 23 शिफ्टों का पेपर है आप लोग सॉल्व करिए, 2022 का जितना शिफ्टों का पेपर है उसको भी सॉल्व करिए, और जो ऑफलाइन मोड में हुआ था उसको भी सॉल्व करते हुए चाहिए। ये इतना अगर दोस्तों अगर आप लोग कर लेते हैं तो आप लोगों को क्वालिफाई करने से कोई रोक नहीं पाएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का हम लोग क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, कक्षा 4 के विद्यार्थियों को ये समझाने के लिए कि शेष हमेशा विभाजक से कम होता है उचित उपागम है। ऑप्शन ए है अनेक बार विद्यार्थियों को मौखिक रूप से स्पष्ट करना, बी है विभाजन वाले सवालों को मिश्रित भिन्नों के रूप में निरूपित करना, और यह स्पष्ट करना कि भिन्न का अंश शेष है।
शेष है। सी है वस्तुओं को विभाजक के गुणजों में समूहीकृत करना और प्रदर्शित करना कि वस्तुओं की संख्या जो समूह में नहीं है विभाजक से कम है। डी है श्यामपट्ट पर विभाजन करने वाले बहुत सारे सवाल करना और दिखाना कि हर बार शेष विभाजक से कम है। दोस्तों देखिए ये क्वेश्चन जो है ना आपका जो है दिसंबर 2022 में पूछा गया है। कक्षा चार के विद्यार्थियों को ये समझाने के लिए शेष हमेशा विभाजक से कम होता है, इस उचित उपागम है। इसमें से कौन सा जो है आंसर आपको करना है, कौन सा करेक्ट है। ऑप्शन ए आप देख पा रहे होंगे अनेक बार विद्यार्थियों को मौखिक रूप से स्पष्ट करना, ये आपका नहीं होगा। बी है विभाजन वाले सवालों को मिश्रित भिन्नों के रूप में निरूपित करना और यह स्पष्ट करना कि भिन्न का अंश शेष है, ये भी नहीं होगा। सी है वस्तुओं को विभाजक के गुणजों में समूहित करना और प्रदर्शित करना कि वस्तुओं की संख्या जो समूह में नहीं है विभाजक से कम है। ये दोस्तों सी वाला ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। भिन्नों का योग पढ़ाते समय श्री सिंह द्वारा यह देखा गया कि निम्नलिखित प्रकार की त्रुटि बहुत आम है। Two upon three plus two upon five equal to four upon ten. Shri Singh को निम्नलिखित उपचारात्मक कार्य करना चाहिए। ऑप्शन ए है असमान भिन्नों के योग की संकल्पना को स्पष्ट करने के लिए चित्रात्मक प्रतिरूप देना तथा बाद में समान प्रकार के सवालों का अभ्यास कराना। बी है विद्यार्थियों को मेहनत करने की सलाह देना और भिन्नों के योग वाले सवालों का अभ्यास कराना। सी है हर के लघुत्तम समापवर्त यानी लस की संकल्पना को स्पष्ट करना। डी है समान प्रकार के सवालों का अधिक अभ्यास कराना। जैसा कि क्वेश्चन में दिया दिया है कि भिन्नों का योग पढ़ाते समय श्री सिंह द्वारा यह देखा गया कि निम्नलिखित प्रकार की त्रुटि बहुत आम है। इसमें से जो है श्री सिंह को निम्नलिखित उपचारात्मक कार्य करना चाहिए, इसमें से कौन सा करना चाहिए ये आपको आंसर करना है। ए है असमान भिन्नों के योग की संकल्पना को स्पष्ट करने के लिए चित्रात्मक प्रतिरूप देना तथा बाद में समान प्रकार के सवालों का अभ्यास करना। दोस्तों ये देख पा रहे होंगे चित्रात्मक प्रतिरूप देना देना तथा बाद में समान प्रकार के सवालों का अभ्यास करना, यही आपका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों एक से पाँच के जो बच्चे होते हैं इसमें तो क्लास नहीं दिया गया है कि किस क्लास के लिए यह है, बट उनको जो है चित्र के माध्यम से जो है बच्चे अगर चित्र देख करके समझते हैं तो वो जल्दी चीज़ों को समझ लेते हैं। तो इसमें जैसा दिया है के लिए चित्रात्मक प्रतिरूप देना तथा बाद में समान प्रकार के सवालों का अभ्यास करना। उसके बाद जैसे चित्रात्मक जो चित्र आप दे रहे हैं उनके द्वारा जब बच्चे समझ पा रहे हैं उसके बाद जो है सवालों का अभ्यास कराना, चीज़ों को बताना, तो बच्चे जो है जल्दी उन चीज़ों को पकड़ लेते हैं, समझ लेते हैं। तो ये ऑप्शन ही आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की संख्या 2005 मानती है कि गणित में चिंतन और तर्कणा का एक तरीका शामिल चार होता है। इस दृष्टिकोण को किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? ऑप्शन ए है खोजबीन उपागम का प्रयोग करना, हस्तचालकों का प्रयोग करना, संकल्पनाओं का वास्तविक जीवन में जोड़ना, विद्यार्थियों को चर्चाओं में शामिल करना। बी है गणित की सभी पाठ्य पुस्तकों का पुनर्लेखन करना। सी है विद्यार्थियों को बहुत सारे सवाल कार्यपत्रक यानी वर्कशीट देना। डी है विद्यार्थियों को विशेष कोचिंग देना। तो दोस्तों आप लोग भी अपने आंसर यहाँ पे करिए।
क्वेश्चन क्या है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की संख्या 2005 मानती है कि गणित में चिंतन और तर्कणा का एक तरीका शामिल होता है। दोस्तों ये आपका फोर नहीं होगा, ये यहाँ पे टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है। इस दृष्टिकोण को किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है, ये आपको आंसर करना है। गणित की सभी पाठ्य पुस्तकों का पुनर्लेखन करना, विद्यार्थियों को बहुत सारे सवाल या फिर वर्कशीट देना, ये आपका आंसर नहीं होगा। विद्यार्थियों को विशेष कोचिंग देना, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन ए आप देख पा रहे होंगे, खोजबीन उपागम का प्रयोग करना, हस्तचालकों का प्रयोग करना, संकल्पनाओं का वास्तविक जीवन में जोड़ना, विद्यार्थियों को चर्चाओं में शामिल करना। ये ए जो ऑप्शन है ये आपका करेक्ट होगा। बच्चे जो है चीज़ों को जब खो खोज कर किसी चीज़ों को खुद करके सीखते हैं तो वो ज़्यादा जो है प्रभावी होता है। हस्तचालकों का प्रयोग करना, खुद से सीखते हैं, एक्टिविटी द्वारा सीखते हैं, और जो दैनिक जीवन में जो यूज़ करते हैं, जो जिन चीज़ों का यूज़ करते हैं उनके द्वारा अगर उनसे रिलेट करके चीज़ों को बच्चों को दिखाया जाए, समझाया जाए तो वो जल्दी चीज़ों को समझ पाते हैं। तो ऑप्शन ए आपका इसमें करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कक्षा सेकंड में अबेकस का प्रयोग में विद्यार्थियों की सहायता नहीं करता। ऑप्शन ए है बिना किसी त्रुटि के संख्याओं को पढ़ने, बी है शब्दों में दी गई संख्याओं के समान संख्यांक लिखने, सी है गणना में परिशुद्धता प्राप्त करने, डी है स्थानीय मान की महत्ता को समझने। इसमें क्वेश्चन दिया है कक्षा सेकंड में अबेकस का प्रयोग इसमें से किसमें विद्यार्थियों की सहायता नहीं करता है, ये आपको बताना है। अबेकस का प्रयोग जो है इसमें किसमें जो है विद्यार्थियों की सहायता नहीं करता है, बिना किसी त्रुटि के संख्याओं को पढ़ने, ये आपका होगा। और इसमें से पूछा है कि नहीं करता है, क्या नहीं करता है ये आपको बताना है, ठीक है। शब्दों में दी गई संख्याओं के समान संख्यांक लिखने, सी है गणना की में परिशुद्धता प्राप्त करने, स्थानीय मान की महत्ता को समझने, ये सब करता है, क्या नहीं करता है यही आपको बताना है। तो दोस्तों ये शब्दों में दी गई संख्याओं के समान संख्यांक लिखने इसमें सहायता नहीं करता है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पैटर्न की पहचान करना और उन्हें पूरा करना प्राथमिक स्तर पर गणित की पाठ्यचर्या का एक अनिवार्य हिस्सा है, क्योंकि ऑप्शन ए है विद्यार्थियों को प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार करता है, बी है सुडोकू पहेली को हल करने में विद्यार्थियों की सहायता करता है, सी है यह विद्यार्थियों में सृजनात्मकता को बढ़ावा देता है और संख्याओं तथा संक्रियाओं की विशेषताओं को समझने में उनकी सहायता करता है, डी है विद्यार्थियों में सृजनात्मकता और कलात्मक गुणों को विकसित करता है। फर्स्ट है विद्यार्थियों को प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार करता है, नहीं। बी है सुडोकू पहेली को हल करने में विद्यार्थियों की सहायता करता है, ये भी आपका नहीं होगा। सी है यह विद्यार्थियों में सृजनात्मकता को बढ़ावा देता है और संख्याओं तथा संक्रियाओं की विशेषताओं को समझने में उनकी सहायता करता है। सी तो ये सृजनात्मकता वर्ड भी ये पॉजिटिव वर्ड है, जहाँ भी आएगा अगर आपके ऑप्शन में तो आप लोग थोड़ा इस पर ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन सी इसमें आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
त्यौहार के समय कक्षा पाँच में प्रतिशत प्रकरण के समय सेल पर कक्षाई चर्चा शुरू की गई। कक्षा के इस प्रकार की चर्चा ऑप्शन ए है कि उपेक्षा की जानी चाहिए क्योंकि यह कक्षा के शोर के स्तर को बढ़ाती है और दूसरों को परेशान करती है। बी है अपने वाद विवाद संबंधी कौशलों को बढ़ाने में विद्यार्थियों की सहायता करती है। सी है कक्षा में गर्मा गर्मी वाली बहस आरंभ करती है और कक्षा के माहौल को खराब करती है। डी है एक दूसरे के विचारों को सुनने में विद्यार्थियों की सहायता करती है और अपना तर्क प्रस्तुत करने के लिए उन्हें प्रोत्साहित करती है। जैसा कि आप लोग क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, त्योहारों के समय कक्षा पाँच में प्रतिशत प्रकरण के समय सेल पर कक्षाई चर्चा शुरू की गई। कक्षा के इस प्रकार की चर्चा की उपेक्षा की जानी चाहिए क्योंकि यह कक्षा के शोर के स्तर को बढ़ाती है और दूसरों को परेशान करती है। ये आपका गलत आंसर है। अपने वाद विवाद संबंधी कौशलों को बढ़ाने में विद्यार्थियों की सहायता करती है, ये भी नहीं होगा। कक्षा में गर्मा गर्मी वाली बहस आरंभ करती है और कक्षा के माहौल को खराब करती है, ये भी नहीं होगा। एक दूसरे के विचारों को सुनने में विद्यार्थियों की सहायता करती है और अपना तर्क प्रस्तुत करने के लिए उन्हें प्रोत्साहित करती है। ऑप्शन डी दोस्तों ये आपका करेक्ट आंसर होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आंकड़ों के विश्लेषण संबंधी विद्यार्थियों की समझ का आकलन करने के लिए सर्वाधिक उचित रूपात्मक कार्य है। ऑप्शन ए है भूमिका निर्वाह यानी रोल प्ले, बी है वर्ग पहेली, सी है सर्वेक्षण आधारित परियोजना, डी है प्रश्नोत्तरी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ये आप लोग भी इसका आंसर करिए। आंकड़ों की विश्लेषण संबंधी विद्यार्थियों की समझ का आकलन करने के लिए सर्वाधिक उचित रूपात्मक कार्य है। तो दोस्तों सर्वाधिक उचित रूपात्मक जो कार्य है वो है सर्वेक्षण आधारित परियोजना। ऑप्शन सी आप देख पा रहे हैं, ये आपका इसमें करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पियाजे का विश्वास था कि सामाजिक अनुदेशन से सीखना होता है और गणित का एक शिक्षक पियाजे के सिद्धांत में विश्वास करते हुए ऑप्शन ए है सामूहिक परियोजना और सामूहिक परिचर्चा का प्रयोग करेगा, बी है विभेदित अनुदेशन का प्रयोग करेगा, सी है चौक और टॉक पद्धति का प्रयोग करेगा, डी है कक्षा में बहुत सारे हस्त परिचालकों और प्रयोगशाला गतिविधियों का प्रयोग करेगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा आप लोग भी अपने आंसर करिए। इसका पियाजे का विश्वास था कि सामाजिक अनुदेशन से सीखना होता है और गणित का एक शिक्षक पियाजे के सिद्धांत के में विश्वास करते हुए ऑप्शन ए है सामूहिक परियोजना और सामूहिक परिचर्चा का प्रयोग करेगा। ए ऑप्शन दोस्तों ये आपका करेक्ट होगा। और जिन पियाजे से आपका क्वेश्चन बहुत आता है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। उमा सम विषम संख्याओं की संकल्पना को समझ नहीं पा रही है। उसकी संकल्पना को सुधारने के लिए शिक्षिका ने भिन्न रंग वाले कुछ बीस कंकड़ लिए और उससे उनके जोड़े बनाने के लिए कहा। साथ ही एक से बीस तक संख्याओं को छांटने के लिए कहा। जिन कंकड़ों के जोड़े बन पाए और जिनके जोड़े नहीं बन पाए। उमा ऑप्शन ए है कायिक गतिक विद्यार्थी है, बी है श्रव्य शिक्षार्थी है, सी है कुव्यक्तिगत ध्यान की आवश्यकता है, डी है चाक्षुष विद्यार्थी है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा?
उमा सम विषम संख्याओं की संकल्पना को समझ नहीं पा रही है। उमा जो है वो सम विषम संख्याओं की संकल्पनाओं को जो है समझ नहीं पा रही है। उसकी संकल्पना को सुधारने के लिए शिक्षिका ने जो है भिन्न रंग वाले कुछ बीस कंकड़ लिए और उससे उनके जोड़े बनाने के लिए कहा। साथ ही एक से बीस तक संख्याओं को छांटने के लिए कहा, जिन कंकड़ों के जोड़े बन पाए और जिनके जोड़े नहीं बन पाए। तो इसमें आप अपना आंसर भी बताइए। कायिक गतिक शिक्षार्थी है, उमा कायिक गतिक शिक्षार्थी है, श्रव्य शिक्षार्थी है, नहीं। सी देख पा रहे होंगे, उमा को व्यक्तिगत ध्यान की आवश्यकता है। सी ऑप्शन दोस्तों ये आपका करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रदीप को एक टूटा हुआ रूलर दिखाया जाता है और दो तीन चार पाँच छः पूछा जाता है कि रूलर में पाँच सेंटीमीटर कहाँ है। वह रूलर उठाता है और रूलर पर पाँच सेंटीमीटर के निशान को चिन्हित करता है। उसका उत्तर ऑप्शन ए है गलत है, क्योंकि वह केवल निशान को दिखा रहा है, न कि जीरो और पाँच के रूप में चिन्हित दो बिंदुओं के बीच की दूरी को। बी है गलत है क्योंकि रूलर टूटा हुआ है और उसे दो से शुरू करना चाहिए था और सात को चिन्हित करना था, जो कि वांछनीय चिन्ह है। सी ये बता रहा है कि उसकी संकल्पना त्रुटिपूर्ण है कि पाँच सेंटीमीटर एक बिंदु के रूप में है, न कि लंबाई के रूप में। डी है सही है क्योंकि उसने रूलर पर पाँच सेंटीमीटर के निशान को सही चिन्हित किया। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? प्रदीप को एक टूटा हुआ रूलर दिखाया जाता है और दो तीन चार पाँच छः पूछा जाता है कि रूलर में पाँच सेंटीमीटर कहाँ है। वह रूलर उठाता है और रूलर पर पाँच सेंटीमीटर के निशान को चिन्हित करता है। उसका उत्तर जो है दोस्तों सही है क्योंकि उसने रूलर पर पाँच सेंटीमीटर निशान को सही चिन्हित किया है। ऑप्शन डी आप देख पा रहे होंगे, ये आपका करेक्ट आंसर होगा, न कि ए बी सी। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन और आप लोगों को कैसे लगे आप लोग जो है अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इन क्वेश्चन में आप लोग जो है कितना करेक्ट कर पाए ये भी बताइएगा। बाकी दोस्तों इसमें जो कुछ भी इम्प्रूवमेंट करना है, कुछ लग रहा होगा कि मुझसे गलती हो रही है तो आप जो है कुछ भी आपको लग रहा है कोई कमी लग रही होगी तो आप लोग वो भी बताइएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, पढ़ते रहिए।